Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents sweater, ladies sweater, girls sweater, baby sweater, cap, blanket आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फोर के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने थ्री फंदे एक्स्ट्रा डालने हैं। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है और नेक्स्ट देखिए एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा सीधा। अब देखिए हमारा ये पैटर्न फोर के मल्टीपल में आएगा। तो देखिए चार फंदों में से एक फंदा हमने सीधा बुना। अब देखिए अब इन तीन फंदों में हमने पैटर्न डालना है। तो इनमें से देखिए दो फंदे इस तरीके से सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दोनों फंदों को राइट नीडल में उतारेंगे, फिर इनको ऐसे पलटा के लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब इन तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे और ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे। अब देखिए इन तीन फंदों से हमने तीन फंदे बना लेने, एक सिलाई में धागा लपेटा, दो और बुन के तीन, इस तरीके से। फिर धागा पीछे ही रहेगा, एक फंदा सीधा। अब नेक्स्ट देखिए यही चार फंदों का प्रोसेस रिपीट होगा। तो एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे, तीन फंदों में से दो फंदे ऐसे उतारेंगे राइट नीडल में, फिर इनको पलटा के रखेंगे लेफ्ट नीडल में, फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे। ये देखिए एक, ये दो और ये तीन, तीन फंदों से हमें तीन फंदे बना लेने हैं। अब नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, एक फंदा सीधा। अब तीन फंदों में से दो फंदे ऐसे सीधी साइड से राइट नीडल में उतारेंगे, इनको पलटा के फिर लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे और ऐसे देखिए बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और तीन फंदों से हमें तीन फंदे बना लेने, एक सिलाई में धागा लपेटा, दो और बुन के तीन, फिर एक फंदा सीधा। फिर नेक्स्ट देखिए तीन फंदों में देखिए पैटर्न आएगा तो देखिए दो फंदे ऐसे उतारेंगे राइट नीडल में, फिर इनको पलटा लेंगे और इनको लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे और तीन फंदे बना लेंगे। फिर एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा भी सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए, अब रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए रॉन्ग साइड से हमने अपनी सेकंड रो कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा उतार लेना है। अब थर्ड रो में हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे। फर्स्ट रो में हमने एक फंदा सीधा बुना, थर्ड रो में हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे। अब देखिए नेक्स्ट देखिए सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और दो फंदे ऐसे राइट नीडल में उतारेंगे, फिर इनको पलटा के ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। फिर देखिए इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे और तीन फंदे बना लेंगे। एक, दो, तीन। अब नेक्स्ट देखिए फिर एक फंदा सीधा, फिर देखिए सीधी साइड से हमने इन दोनों फंदों को ऐसे राइट नीडल में उतारना है, पलटा के फिर इनको लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे और इनसे तीन फंदे बना लेंगे। एक, दो, तीन, फिर एक फंदा सीधा। अब देखिए नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। सीधी साइड से हमने ऐसे दो फंदों को उतार लेना है, फिर इनको पलटाएंगे, ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर तीन फंदे एक साथ बुनेंगे और इनसे तीन फंदे बना लेंगे। फिर लास्ट के फंदे सीधे आ जाएंगे। तो देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, लास्ट वाला फंदा भी सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने फोर्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। पूरे पैटर्न में हमने रॉन्ग साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है।
ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। फिफ्थ रो को हम फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। रॉन्ग साइड से जो सिक्स रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इन्हीं चार सिलाइयों के पैटर्न को हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। Thank you.